हेलो फ्रेंज, वेलकम तु प्रयास इंस्टिटूट, तुम्चा सर्वान्चा स्वागत आहे। UPSC Mains 2023 नुक्तिज इन प्रोग्रेस आहे। GS1234 आणि एसे पेपर हे कंक्लूड जालेले आहे। ओप्शनल पेपर हे आता होना रहे। तुम्चा सर्वान्चा पहला सर्वान्चा एक इनिशेटिव गहोना लेला है कि जा चाग UPSC Mains through PRAYAS LENS, जे काई एसे बसने GS परेंद जे पेपर्स आता जाले है, नुक्तिज है, 2023 UPSC Mains जे त्या papers चा primary observations, प्लस त्या papers मदे काही PYQ linkages आहित का, प्लस त्या papers मदे जे प्रयास आपले इथे UPSC चा mains चा test series चांड़ेज करते, त्या चा तुन काही reflection होताएगा, आणि एक overall observation about the paper, है आपन रन करतो है, एसे GS paper 1 आणि GS paper 2 चा sessions अल्रेडी आपले YouTube चानल वर uploaded आहे, जर ते तुम्ही बगितले नसेल तक कुरूपया ते sessions बगा, इत्या आपन आज GS paper 3 चा basic analysis करना रहो, आणि in upcoming days, आणि डीटेल with answers पण या papers चा discussion करूया, सो लेट सी, first impression of GS paper 3 काया है, आणि एक overall analysis of GS paper 3, my name is मुहित सावन्त, मी GS 3 ची concern faculty आहे, प्रयास मदे, भगविया, काया है first impression, GS paper 3 चा, तर first impression मदे, बरेज विद्धर्थी असा मनता है, कि paper हा, लेंदी होता, लेंदी in what sense, तर मी मुद्दाम question mark दिले प्रत्ते गयाला, करें सगय आणि तो लेंदी बाट लासे, लासा जी बात नाही है, बट लेंदी in what sense, तर जे काई questions होते, previously, till 2022, GS paper 3 चे, तर यहां paper मने बराच बड़ा आसा होता, कि sir, questions were kind of straightforward, पड अत्ता यहां वर्षी से तुम्हीं paper बगितला GS paper 3 चे, I hope you must have gone through that paper, अपले telegram channel बर तो paper अपलोड़ेड तर question ची, जर तुम्ही word limit बगितली, तर ती question ची word limit ही बर्या पाई की word लेली दिशते आप लेला, आणि तर चा मुड़े, linkages पंड दिशता है, मझे GDP growth rate हा, MSME industry ला link के लेला है, मझे manufacturing ला पूर्वी link के लेला होता, पण आता manufacturing मदे पण MSME ला specifically link के लेला दिशतो है, ओके, unemployment unemployment चे reason विचार ले जाता, ते पूर्वी विचार ले होते, structural unemployment ही हावेस विचार ले गेली है, पन ते structural unemployment होब ताच, ते चे reasons वगरे तर आहे ताच, पन computational methodology of unemployment पन विचार ले, So, more than one subpart, असा मनुशक्तो आपन, एका question मदे दिशता है, और मुणून, हाँ paper थोड़ा लेन दिया है का, ते definitely paper थोड़ा लेन दिया है, in the form of question I am talking about, okay, obviously, answers तर तुमाला word limit fix है, ताच, मुणे, थोड़ा वाचा हैला, विचार जातों या paper ला, असा आपन मनुशक्तो, दुसरा एक first impression सांगता हील, कि सर, जे काई predicted sections होते, रादर, जे काई probable section होते आत्ता परियंताचे, ते सगल यहाँ वड़ा जीएस पेपर 3 ने, कि माँ UPSC ने skip के लेले दिशता है, मन्जे, no inclusive growth हाँ, एक topic होता, कि बर्याच वड़ा, दर वर्षी kind of inclusive growth हाँ repeat होता, यहाँ व दिशता नाई है, इवन infrastructure मदला PPP, हावर्ड अपलेला frequently बगहले मेलाएचा, यहाँ वड़े सुद्धा तो बगहले मेलत नाई है, water crisis, irrigation, हे वर्ड सुद्धा अपलेला यहाँ वर्षी जीएस पेपर स्री मदे दिशता नाई है, मन्जे, जे predicted sections है, ते sections UPSC ने skip के लेले आह अपलेला नवीन काही गोश्टी आड करून, एका प्रकारे कात टाक लेली दिशते है, स्पेसिफिकली जीएस पेपर 3 मदे, ओके, तो नो प्रेडिक्टेट सेक्षन है, तचलंतर old themes resurfaced, मग हे प्रेडिक्टेट सेक्षन है, स्किप्ट के लिए अथ UPSC ने, तच जा जुन् 2018 नंतर UPSC ने e-tech वर प्रश्ण विचारला ना होता, पड़ अत्ता UPSC ने तो questionary surface के लेला दिशतो है अपलेला, मी नहीमी माजे sessions मदे सांगा दस्तो, कि तुम्हाला PYQ ज अत्यंत महत्वाच्वाच्या है, 2013 ते अता 2023 यहा वर्ष आतले तुम्हाला PYQ भगण गर जेच् 2021, 2022 ने विचारलेला ना ही है, यहले तीन वर शबस ने विचारत ना ही है, तर मां का अपन ते topic कराएचे 2013 जाओदा चे प्रश्ण, ही एक UPSC ची trend analysis मदली नहीमी ची थीम है, हे लक्षाद गया, की they will come with old themes in the next year, ओके, त्यालास फक्त रीपकेजिंग करून ते पुना विच सांगना रच्छे, तो ET की ना अगरी कल्चर हे परत री सर्फेज जाले, लैंड रिफॉर्मस वर प्रश्ण होता 2021 ला सुद्धा, पन लैंड सीलिंग वर असा प्रश्ण नाहीं है अपले गड़े आत्ता परियांताचा, तो लैंड रिफॉर्म, कनेक्टिंग विद लैंड सीलिंग यू पेसी ने प्रश्ण विचार लेला या वर्शी, याचा अर्थ जा जुन्या थीम से त्या री सर्फेज जाले, याचा तून अपलेला टेक अवे काया है कि अपलेला पीवाइक्यू जबगणा है अत्यंत गरजेचा है, ओके, हे एक लक्षर गया, आणि तच् ने ने काया है, अपलेला टेक्स करता है, अटना ही, करण अफेर से एनिहाव वेटेज है, मेंस ला कम है असत जीए पर तो तरी शुद्धा आसा होता है कि सर ती कॉन्फरेंस हाता कोणी वाच लिया सेल ना महें इतका डिटेल थोड़सा वाचन यह कठी पन्-UPSC ने मख सोबत वेटलान कन्सर्वेशन पर्डाम पनवीचारला है 1986 था तो तो अधिस कॉपलेटली स्टाटिक पार्ट गारेंस हाता है तो अधिस कॉंपलेटली स्टाटिक पार्ट पर्सेंट पार्ट वोड़ वुद्धी वुद्धी यह रिए गोष्टा है अच्छ पुढ़े चार पॉइंटर साहेत, फर्स्ट इंप्रेशन मदले, जी एस पेपर थ्री चे, 2023 मेंज चे. Now, going forward, काय काय आपलेला आता, कुढ़े डिसक्शन मदे बगाय से, तर दोन चार गोश्टी बगाय चाहेत, कि सर, पाटन चेंज आलेला आहे का, Is there a shift in the pattern, कि काही topics हैत, कि जैंसे वेटेज वाडला है, काही topics हैत, subsections है, जी एस पेपर थ्री मदले, कि जैंसे वेटेज कमी जाला है, आसा कही आपलेला दिसता है का, ते बगवे आता पन, तया चार नंतर जसमी मदल, कि PYQ से linkages बगाय चाहेत, कि individual topic कि वा individual subject, subsection wise आपन discussion करू आणि तया subsection नुसार, PYQ तया subsections वर किती आले होते, तयाचा बदल पन चर्चा करूयात, आणि देन accordingly we'll decide कि topic wise कि मा subsection wise लेवल काय होती, तया questions ची कि मा तया subsections ची, economy section tough होता का, agronomy section tough होता, easy होता, internal security यहावरे stuff होता का, ते पन भगुयात, आणि मग UPSC ने जे काई आत्ता परियंत चा मेंस चा टेस्ट गेत लेले आहेत, ओके परिक्षन बाया चा सेल, special मेंस बाया चा सेल, कि मा regular comprehensive बाया चा सेल, you would know कि प्रयास is known for its मेंस preparation, तया चा मूले, similarity in आवर टेस्ट पन मी तुमा लाई थे काही questions दाख में, कि कशा प्रकार ही similarity आसू शुशकते, similarity ही obviously topic कि मा theme-wise अर्शनारे, word-to-word question तर definitely it is rarest of rare thing, पट ते पन आमचे GS1 आणी GS2 ला reflect जाले ले, you can watch those videos अलसो, and you can get it verified from there, तर पढ़ GS3 मदे themes या repeat होता, themes या repeat जाले ले दिसता है test मदू, ते पन आपन बगुया, आणी overall impression का है, paper बद्दल च, सब section-wise आपन बगु, आणी marks हे किती ते या GS3 चा यहा वर्षी चा prediction का या सुशकत, marks prediction, ते चावर पन आपन लास्ट ला चर्चा करुए, ते चा मोई शेवट पर यंते या वीडियो बगत रहा, ते चावर रून तुमाला वेवस्तित अंदाजी है, आणी तुमची पुडची प्रिपरेशन ची, if you are attempting for 2024, और 2025, और एनी एर, और एनी एर, और UKC मेंज, डेफिनेटली तुमाला GS3 ची स्टाटजी डिवाइस करना साथी, हाँ वीडियो शंब टक्के काम करना रहा, ओके, हे पन, हे सगय बगवे आता पन, तो लेट स्टार्ट विद फर्स्ट कॉइंट की सर, पाटन चेंज आलेला दिस आता, I won't do that, okay, तो एन्वार्मेंट महदे सा अपन कलब करियात, okay, और भनुन एन्वार्मेंट सा वेटेज ही थे वाट लेला, okay, so अशा प्रकारे, हे ओवरॉल वेटेज सांगितला जात होता, अत्ता परियंत, तिल 2022, आणि हे फ्रिक्वेंटली, रादर वी वूड़ से कि from 2020, मझे 2020, 2021, आणि 2022, हे तीन वर्षन हे वेटेज जवल पास सेम होता, याचात काई वेरियेशन नहोता, पन सम्हाव UPSC ने थोड़ वेरियेशन यहा वर्षी के लेले दिशता है, याचात एकनोमी आणि अगरोमी सेक्षन जो है, ताचात आजी बात वेरियेशन नाही है, डोन दहा मारकर आनि दोन फिप्टीन मारकर आहे, अगरोमी मदे पन डोन 10 मारकर आनि दोन 15 मारकर आहे, तो याचा मुखे जे दोन सेक्षन सेथ GS PEPER 3 से, हे आज ही अंडिस्प्यूटेडली मेजर टोपिक सेथ, कि मेजर सेक्षन सेथ, कि जे तुम्ही पहले हन्दा तो नाजार बावीस परियंत और एक 15 मार्कर होता पड़ या वर्षी ते स्विच जहले हैं आप लेला 15 मार्कर एक गित लाए और दोन 10 10 मार्कर एक गित लाए और 15 मार्कर दोन के लिया ते चम उने 5 मार्काच चा वेटेज इथे एंवार्मेंट सा वाड लेला दिसते हैं बार्च वैर वाज टोग्वेश्टे दाइस्टर मानेजमेंट में जा व्याज बनेन तो और पूड़े बगू सा ना पंडे इस वल्च में जाज़लिए टो तो दैस्टर जा कॉश्चन आप पूड़े बगू है था पां पर एकाच क्वश्चन होरी इस अस्वाज़्दर प्लस इनोवेशन हे डिजास्टर मारेजमेंट मदे नेमीज दिशता है तेमी तोप प्रश्न की उते बाँ डिसकस करूँचा आपन त्या सब सेक्ष्चन्स मदे पर तरही सुद्धा की आत्ता परियांत बर्याबाई की डिजास्टर विचारों जाले याथ UPSC चे सो दे कम आ रिपीटेड थीम्स किती बड़ा विचारनार मणुन हे ओवराल वेटेज कमी होता ना दिसते अपलेयाला डिजास्टर मारेजमेंट से या वर्शी तॉकिंग अबाउट साइनस्टेक साइनस्टेक चा वेटेज हे वाड़लेला दिसते है और नाव साइनस्टेक यहां दोन त्याचा मोले 10 मारकर जो आहे तो एक वाड़ला है तयाचा मोले तो 50 मार्क पर यहां तक गेला है साइनस्टेक टेकनोलोजी ऑके पंड तयातले तया घवरुन जाइची गरजना है कारण बर्याच लोकांचा पेंपोइंट हा साइनस्टेक चास तो आई क्या अंडेस्टान जाट करेंड मी गेले साइनस्टेक प्रशन है सोपे होते प्रेडिक्टेबल होते राधर अपले प्रयास्टेक टेस्सीरीज मदे बरेस्टे साइनस्टेक चे प्रशन रिपीट जाले ता इल शो यू इन अपकमिंग स्लाइच पंड तरी सुद्दा जाट्र सेटान जाट लगा तर जाट्र से अपले यू पसी करता न जीसता है आणि प्रोबेबल है कि नेक्स्ट येर सुद्धा है याचात वेरियेशन करू शकता मझे नेक्स्ट येर देविल कम बैक तो टॉपिक पन जर आपलेला आता हाँ ट्रेंड दिशतो है तो डेफेनिटले आपलेला तैचा वर काम करना गर जेचा है साइन्स टेक वर थोड़ा जासतो फोकस वाड़ा उना गर जेचा है एन्वार्मेंट वर थोड़ा फोकस वाड़ा उना गर जेचा है आणि डिजास्टर मैनेजमेंट चा फोकस खमी नहीं कराईचा है पन जयोड़ा आहे तयोड़ा मेंटेंट हेवाई से आपलेला Okay, so this is the weightage or shift in the pattern we can say for this year's mains GS paper 3. Okay, मा आता जाओ है तापन individual section वर discussion करू. Sorry, starting from economy and individual section चाई-काई आहे discussion ते बगुया. तो economy section 50 marks, 2-10 marker, 2-15 marker. Economy section ला जर बगायाचे जाल, तो हे 2-10 marker चे question से या चात, विचार लगा है तुमाला बगा. Economic growth requires increased share of manufacturing sector. So, इथे economic growth वर प्रश्णा आहे. Economic growth वर प्रबेबली प्रश्णा आसतो, PYQ महदे सुद्धा question आहे. पण PYQ महदे discussion करता ना, हे manufacturing sector बदल घेत लेला है, एकदा, UPC ने, पण MSME sector चा कॉंट्रिब्यूशन आस पर यांत, UPC नहीं चार लेला होता. तो, MSME sector हे जासता हाइलाइट जाला, और हे, this was a probable thing, कि गेला 2-3-4 वर्शा नंतर, 4 वर्शा पास न, कि वहां आपन मनुशक्तो, post-COVID particularly, MSME sector जासता भूब महदे है, कि वहां government is trying to boost the MSME sector with various policies, मंजे माग, ते priority link, incentive, schemes असतील, कि वहां वहां बेगवगड़ा गोश्टिन तरू, ताच मुझे, MSME sector हे, specifically highlight होना, आप एक्षित होता, और UPC सिने ते highlight केला है, तो, प्रशन तर बेसिक है, ते प्रशन आपन, दुसरा एक session घ्यू है, डेडिकेटेड लिया चा बदल, ति त तुमाला question ची demand काया है, question ची structure कसे बनाव ले पाईजे, और content काया है, यहां सगया question बदल, तिकडे discussion करूए आताच आपन, upcoming sessions मने ते घ्यू, पड़ आता आपन basic भगतो है, कि प्रशनान चे स्वरूप कसा है, तो, economic growth, MSME sector contribution, और policies in this regard, यहां तीन गोश्टी बगहाई चा है, तो, MSME sector ही थे highlight होता है, मैंजे, this is your theme for this year's economic question, तो, ते एक call up आईजे, ताच नंतर, second question हा, परत, digitization status, आता, digitization of economy होत चाल लेला है, मैंजे, NPCI चा जो UPI है, ओके, तार ते UPI initiative आता, जगात popular होत चाल ले, ताच नंतर, internationalization of rupees आपन करतो है, ताच नंतर, digital India आप लगड़े याचा वर, gross question है, अगें, that was a predictable thing, याचा तका एक खूब जासता surprises नाई है, जे serious preparation करनारे candidate है, तेननी ही वेवस्तित प्रिपेर के ला है, अने digitization साथी एनारे problems, प्लस digitization होनारे solutions, इथे थोड़, प्रोब्लेम नाई मनना है, मैं थोड़, डिसोरेंटेशन हो शक्त, candidates, कि इ स्किल इंडिया इनिशेटिव के वा है, असला पेक्षित नाई है, डेफेनेटली है, तो ही कसक, येचा content का है, अपेक्षित है, यापन नंतर सेशन मधी बगव है, तो अगें, that was a probable thing, याचा नंतर दोन 15 मार कर जी याथ, इकनोमी चे, तो त्याचा अनेंप्लोईमेंट, अथा, अनेंप्लोईमेंट वर, there used to be a question on unemployment, almost every alternate year, प्रत्यक alternate year लाँ अनेंप्लोईमेंट वर question आहे, इथे specific type of unemployment गेतलिये तुमची, structural unemployment, this question number 11 I am talking about, structural unemployment बदल गेतलिये आहे, इंडियात की सध्याती जास्त प्रमानत दिस्तेया समठ लाई याननी, येले वर शी jobless growth वर question होता, पड़, हाँ एक नवीन इथे, सब कंपोनेंट दिस्तो है आप लेला, कि methodology to compute, कसे प्रकारे, methodology, unemployment, मोजनास अटिवा पर ले जाते, एक दा आप लेला, GDP calculation से methodology विच्छार लिए उती, एक दा आप लेला, आता है या वर शी याननी, unemployment ची, कल्कुलेशन से methodology विच्छार लिए, बढ़े, तुम चा कड़े जे, हे आहे, काहे ते, जाला मंटो, आपन, स्वरी, सी एसर ने, यूजवल, रीकॉल पीरेड, हे जे तुम से आहे, दोश्टी, आणि तया चात, जो, periodic labor force survey आहे, तया चा मदे, जे, करंट, स्टे, करंट, स्टेटस, weekly status, हे जे विचार लिए जात होत, तुम्हाला, unemployment मदे, आणि, डेफिनेटली, एग्जामीन मंजे, काय काय तेच्छे, करेक्टरिस्टिक, हे, रीजन से, ताणि, ताचा वर्च, सुल्यूशन, हे दैच होत, तो, unemployment वर, question, पड़, हाँ, थोड़ा सा, twist, methodology, to calculate, ताच नंतेर, हाँ, question number 12, जो, आहे, याचा थोड़ा सा, वेगल, अपलेला, दिसेल, भागाला, मिलेल, कि, एचा वर, UPSC, ने, आज पर, यहला, फोकस के लिला, नाउ, प्रोबेबल, ताई, यहाँ वर्ची, यहाँ वर्ची, यहाँ वर्ची, यहाँ वर्ची, प्रोबेबल, आहे, मैंजे, दर वर्ची, तुम्ही, बिलाए, काम, करता है, ताइब मेंजे, यहाँ बद्दल्चे विचारलों, है, यहाँ वर्ची, प्रची, नाविन थे, तुम्हा अप्रख मेंजे, है, कि, तुम्हाँ प्रख सागाहिए, दिस्ट टिंगुश कराहिए, यहाँ तुम्हां थे केर एकनोमी इन्टू मनिटाइज्ट एकनोमी थू वूमन एंपावर्मेंट के असर इथे प्रश्ण हो तो बेसिक क्वेश्चन वी चारला है तो इस तो आप लेला तो हाँ क्वेश्चन नमबर 12 थोड़ा सर्प्राइजिंग नहीं मनना पंड लिहायला कंटेंट वाइस थोड़ा ट्रिकी आहे पन बाकी इतर तीन प्रश्ण है कंटेंट वाइस पन ट्रिकी नहीं है यह बर्याच वाइस डिसकेशन मदे जाले ले आहे तच्छा मुने हाँ जो सेक्षन आहे यहां सेक्षन ला मी ओवरॉल ईजी टू मॉडरेट आसा एक इंपरेश यहां वर्शी टैननी GDP ला MSME सेक्टर ला पर्टिकलरली लिंग के लेले तो तेच्छा मुने हाँ पीवाइक्यू 2017 चा है जर हाँ पीवाइक्यू तुम्ही वेवसित केला आसता तो डेफेनेटली इंडस्ट्री बदल जे आपन लीतो है इंडस्रील ग्रोध बदल जे लीतो है ताचातलेच पॉइंट थोड़ा भाहुत प्रमाणा ट्विस्ट करून तुम्ही MSME सेक्टर बदली हुशकला आसता अनि हाँ इट कांट्रिबूट टुदे एकनोमिक बुरोध मक्ते जमला आसता देन पीवाइक्यू मते अनेम्पलाइमेंट वार जसमी मांड लखी नही स्टाटिक पॉर्शन मदे है दिलेलत से तुमाला ओके विकली स्टाटस अपरोच टेज आहे ते सग परियोडिक लेबर फोर्सर वे अनेम्पलाइमैंट बदल प्धल क्वेश्चन हां अह आपला आकड़े अपलेक्या मदे पीवाइक्यू सो इस सेक्शन वास तो केरेक्श सेक्षन दाट इस अग्रिकल्चर वन अगेन इक्वल वेटेज्टु एकनोमी या अग्रिकल्चर मादे शुद्धा जसा मी फॉर्स्ट इंप्रशन मदे तुम्हाला सांगितला काही गोश्टी री सर्फेस जाले मंजे जसा इरिगेशन वर कंपल सरी प्रशन आसा है जा ओके पेपर मदे दिसत नाइए तो पेपर मदे वीचार लगे लए ए टेक्नोलोजी 10 मार्कर्स मदे वीचार लए तुम्हाला कि ए टेक्नोलोजी कशा प्रकारे help करेल प्रोड़क्शन आणि मार्केटिंग मादे है वर्वाल टेकनोलोजी बदल वीचारला है, तो इस एजी तु हैंडल, क्वेस्टन की कुठे कुठे यी टेकनोलोजी चाह पर हो शक तो, आणी तैनी स्कोप खुप फॉइट ठ्योला ही थे, मंझे राइट फ्रॉम प्रोड़क्शन टू मार्केटिंग, यहवडा स्कोप ठ्य तुम्हाला लिहायला प्रश्ण बर्याभई की सोपा है, पॉइंट याचा जन्रेट होँ शक्तात, कि कुठे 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 वापर अगदी इनाम हे मार्केटिंग साथी जाला, बरुबर, मैंजे, राइट फ्रॉम प्रोडक्शन लेवल टू दिस्रिबूशन लेवल, इवा शब्दाल मंदे, अप्स्ट्रिम डाउन्स्ट्रिम परियंत, सगल ये ठिकानी इए टेकनोलोजी सा जो काई तुम्हाला इंपक्ट आहे तो तुम मिली हूँ शक्ता, बंजे, इनाम पासून, कोल्ड स्टोरेज, पासून तर, जेनेटिकली, मॉडिफाइड क्रोप परियंत ये सगल ये चाता मिली हूँ शक्तो, करन प्रोडक्शन अने मार्केटिंग वीचार लेले, जो दिस वाज जरीरी सर्फेस जारेले असला ही इए टेकनोलोजी, 2018 अंतर डरेकली आता, तरी सुद्धा, इट वाज इजी तु हैंड़ेड, तचन अंतर, लैंड रिफॉर्म, ल ये ता लैंड शिलिंग पॉर्लिसी सा इफेक्टिवनेस वीचार ला है, मजे अता लैंड शिलिंग, लैंड रिफॉर्म मदे चारते पास आपन लैंड रिफॉर्म्स डिसकस करतो, कि जे हिस्टोरिकली जाले ले, स्टाटिक पार्ट ए कंप्लेटली, इवन लैंड जे जे जाए, जिसके टीनसी रिफॉर्म सा अपन बनतो, तेच नंतर लैंड सिलिंग एक्ट उलिंग अक्ट बनतो, तेच नंतर लैंड शिलिंग बनतो आणि चाऊथा वनजे तुम्सा आता लेटेस्ट जो UPC ने डिडिकेटली तेच वर पाश्न वीचारला, 2013 जाओदा च काई तरी आपलाला लीता है योग शक्त है ओके कैप लावाई चिह तुम्हाला जरी काई लाइंड ओनर्शिप आए तयाला एक बेसिक कैप लावाई चिह आणि तरी थोड़ा ट्विस्ट असला तरी वीकुड है रिट राइड दिस असला वाट लाइंड शिलिंग बतल सा ठीक है तचन अंतर जी 15 मारकर आए ता आगरोणामी मदे तचेंजेस इन दे क्रोपिंग पैटन और चेंजेस इन दे कंजम्चन पैटन और मार्केटिंग कंडिशन अगें क्रोपिंग पैटन सा जो क्वेश्चन है कि एक्स्पेंग दे लाइस विट सिस्टिम जहा है तो ठाडिशनल राइस वीर्ट सीस्टिम वारउन तुम्ह export करताए जाता हो कि इन टवीशाचार बद्द्दल प्रशन हाँ वी चाला है ट्रादिशिनल फॉर्मेट है UPSC चा, UPSC ने आता परांता बर्याच बड़ा क्रॉपिंग पाटन हा शब्द घ्योन, यहां ही थीम घ्योन, वेगवगे ट्विश्ट करून क्वेशन विचार लेला दिशत्वा, पन् हा क्वेशन बर्यापई की सोपा है, उटला याला स्पेसिफिक क्रॉपिंग पाटन ला घ्योन आई है, वणों तुम्ही जन्रलाइज हा क्वेशन आए, तो जन्रलाइज यह चे डिमांड फुल्फिल करू शकता, सो, वी कुड़ आव राइड दिस क्वेशन, and next is यह फुर्टीन इस यह डियरेक्ट औन इंडारेक्ट सब्सिडीज, तो हात यह तर डिरेक्टली सिलाबस मदला शब्द उचला, यूपेसिने, मैं यह पूर्रा परश्णस मी आसा मनें कि सिलाबस मदला उचला, उचला उठ आती शोपा इजी केटेगरी यतला क्वश्चन है कि इंडिया मदे डारेक्ट आने इंडारेक्ट सब्सीडी काया है एक्जांपल्स आर मस्ट हियर हो कि तुम्ही ज़र एक्जांपल्स देतना साल तो डेफेनेटली तुम्छे मार्क सिते कर्ट होती है आणी डारेक्ट आने इंडारीक्ट सब्सीडी के ज़र डारेक्ट आने इंडारेक्ट मेंड कोतुम्हेत आ एक्राहिभें पर अधर सब्सिडीज वर तचन अंतर जो पीस क्लॉज आए वरुबर नाइरोबीच चा तो यह काय डिसकेशन है हे WTO सब्सिडीज बद्दल चाथ पाट तो यह आपन डिसकेश करतो तो स्टाटिक वर अधर्ड क्वेस्टन आए तर यह टेकनोलोजी तो यह समी मंढ ले तुम्हाला जो क्वेस्टन आए तो 2021 ला UPSC ने यह टेकनोलोजी वर तसा प्रशन अपलेला विचार लेला दिसत नहीं है पन इथे बगा हाँ क्वेस्टन जो है 2021 ला कि present challenges before crop diversification आणि लेट सी दिस सेकेंड हाफ what do emerging technologies प्रोवाइड आन अपोर्चुनेटी फोर crop diversification मझे थोड़ क्या इथे crop diversification ला इए टेकनोलोजी बदल से डिसकेशन है 2021 प्रोवाइड खुब जुना पड़ नाई है अगेन लैंड रिफॉर्म आनि लैंड सेलिंग वाला जो question होता तचात जर्बग इतले तर रिलेशंचिप बेट्वीन लैंड रिफॉर्म आणि agricultural productivity इथे विचार ला होता ठीक है आणि दूसरा मंजे land reform in some part of India improves the socio economic condition of small and marginal farmer so land reform वर UPSC सतत question विचारते है तुम्हाला 13 आणि 21 मादे ओके तचानतर इतर वेड़स पड़ विचार ला है पर लैंड रिफॉर्म हाँ फार्मर्स इंप्रूव फार्मर्स ची लाइफ है कि महां फार्मर्स लिविंग स्टांडर्ड इंप्रूव करने साथी काया कसल काम करूशकता हाँ यह त्यून मदे हाँ question हे दोन questions अपले लही थे दिसुशकता है यह एक्स्ट्रक्ट आपन करू इथे मेले प्रोडक्षिन दीला होता इतर विचार थो या इंफासेज होनन सर्टन राप्स बाट चेंजे मंजे आचा अर्थ चांपींड पैटर्न चेंज होत व्हें तो इतर तुम्हाला महांती असला होता थे कुट्ल महांती असला अपेक्षित होता है 2018 युन गेला है तर की कशा प्रकारे तो शिफ्ट है की वहां कुठले क्रॉप्स वर जास्त फोकस केला जातो है यहां की जाला आपन चेंज्ट क्रॉपिंग पैटेन असा मनुशक तो सो हाँ प्रश्नत थोडा सा ट्विस्ट करूनी थे हाँ फोर्म जालेला धिस्तो या पलेला आगेन गोइंग तू डारेक्ट अनि इंडारेक्ट सबसीडीज कुठले आहे तानी काय आहे त हे जीते सांगाईचा होत तो मंझे यह ता डारेक्टली रिपीट है ओके आणी इशू इन डव्यू टो एन अग्रिकल्चरल सब्सीडी दो नाजार तेरा लाज परत आता डव्यू टो मदे इशू डिस्प्यूट जाला होता पड़ इथे फूर सिक्यूरिटी ची सब्सीडी दिली जाते तैचा बदल चा डिस्प्यूट होता बडहर आपली मेर्चर दोल डिस्प्यूट है जो आपने शिक्तम फूर सिक्यूरिटी चा बदल चा डिस्प्यूट है एक एगरी सबसिडी बदल चा डिस्प्यूट है तो जर्फिचाः लाए तो डिफिनेटली नेक्स्ट टाइम जेवा के बाद है तुम्हाला एगरी सब्सेडीज बद्दल विचारू शक्तात है असल महिती असल पाईज़े होता है प्रेडिट करता आल पाईज़े होता है अडि मग यू पेसी ने यहा वळस ते तुम्हाला 2022 ला विचार लेल दिशता है तुम्हाला की जशे की पीवाई क्यू सी रेंज अपले ला दिशते है कम्पलीटली अग्रोनामी कंपोनेंट माला असल वाटता है यह मॉडरेट मी जे नवीन फर्स्ट टाइम आपेर वाले कंडिडेट है तंचे सटी लील है पंचे वेटरन साहे तंचे सटी तर मीं मनें की अग्रोनामी ईजी वाला कंपोनेंट पहेलेंद आग्रो नो मी हे हिट करू शकत होते अणि हाँ जमला हासता सुपा कंपोनेंट होता उके अपले आ DOUघा ह हीपेटरन जे मी शुरूतीला मंढ़ा होतु तुमाला प्रयास हजा जा मैंज टेस्ट होता ता थ्याप्रयास हया मेंस जा जा टे प्राक्टिस पन करताथ इवन अपला जो प्रयास UPSC ग्रूप है कि वाँ टेलिग्राम चानल है आता मेंस लीीदेत तामेंस लीदेट nं आा मेंसो पेपर जाल कि परहें प्राश्ण सिमीलर लाइ एंस टेक्ट, को सैंस टेक्नोलोजीateg defense would say वेटेज वाड लेला दिसता है साइन्स टेक्स पर वेटेज जरी वाड लेला असला तरी फार जासत क्रिटिकल आहे साइन्स टेक्मोलोजी इस नॉट दाट केस करण भगा AI ची कंसेप्ट आता हां क्वेशन नंबर 5 और क्वेशन नंबर 6 दों 10 मार्कर डिसकस करूँ आए कंसेप्ट ही विचारना है कि मा विचारली जाई तो चाइट जीपेटी पासुन तर इतर AI टूल्स पर यांत भरपूर डिसकेशन होता है तो इट वास वेरी क्वाइट प्रेडिक्टेबल थिंग कि AI बदल तुम्हाला काही ना काही विचारले जाई आणि UPSC ने ते विचारले जाई इवन आपले टेस्ट मेदे पन आपन ते कवर केलाज होता है तो तुम्हाला दाखाओ तोच पुडचे प्रश्ण सा स्टेटमेंट थोड़ा बदलला UPSC ने कि डिस्कस दा वेस इन विच माइकर ऑर्गनिजम कान हेल्प इन मेटिंग दे करन्ट फ्यूल शॉर्टेज बेसिकली माइकर ऑर्गनिजम्हे फ्यूल शॉर्टेजला काउंटर करता है ते याचा आर्थ इथे डिसकेशन आहे समझला है ते रहाँ प्रश्ण हैंडल करने साटी इजी न वुता और बायो फ्यूल्स नथिंग बट माइकर ऑर्गनिजम्हे फ्यूल्स ओके आणि बायो फ्यूल्स मजे मग बायो फ्यूल्सी दोनाजार आठराची पॉलीसी है कि वहां नुकताच G20 पार पढ़ले ताचा विचारता ना तुम्हाला हे सांगायला जमला पाहिजे होता है जर हाँ प्रश्णत्स डिटेक्ट जाला नासता कि एट इस अबाऊट बायो फ्यूल्स तरमा तो इथे प्रॉब्लेम होता देन 15 मार्कर जर बगाय चे जाले तो 15 मार्कर मधे आप लला दिसता है इथे ई वे फ्यूल्स भीएकल हे डिसकेशन होता है अड़ी फ्लेक्स फ्यूल्स बद्दल लोट्ड जाले दिसकेशन आहे त्या चा शुन्दर बाई डियुक्त फ्यूल्स बद्दल विचारले ला आहे यूपी ची ने थिके तर इथे ईव्यःकल तैचे बेनिफिट्स आणी कारबन मिशन कमी करने साथी ते काय करता है यह वेकर है सिंपल अगेन प्रेडिक्टेबल कंपोनेंट होता जरी 15 मार्कर असला तरी सुथा अगेन नेक्स्ट इस आता हातर मंझे आई डोंट वांट तो कमेंट अनिधिंग हां मत्र है अचात एक सर्प्राइज है ताइल कम्प्लिटली एक्सेप्ट कि हाफ दिस क्वेश्चन इस प्रेडिक्टेबल कि थर्ड मून मिशन काया है मंझे जे आपले चंद्रयान थ्री जे सक्सेस् अचा बाइर चांडरी जे दिस आट आपले लाक्षा ती एता है तुम्हाला महीटियास्न आपपशित ओता करेंट माक्चे वड़ी तया टेलिस्कोप चा प्रेडिसेसर्स बद्दल तुम्हाला विचार ला होता है यू पेसीन है तो हाफ पार्ट वाच वाज एज़ी तो बट इस जो पार्ट है कि वर्चुवल लॉंच कंट्रोल वेहकल तो याला आड्रेस करना साथ ही थोड़सा टफ गेलास जे शब्दा हुरूं तुमाला जमत है कारेट इट इस वेरी रेर कि कुछला कांडिडेट हाँ वर्चुवल लॉंच कंट्रोल सेंटर बदल स्पेसिफि पार्ट वास पॉइट डिफिकल्ट टू हैंडल असा मीं महणें जर नसेल जमल हरकत नाही सगानात जमल येची शास्वती नाहीं मग जे दोनाजार चोवीस पंचवीस टार्गेट करता है त्या लोकान साथी कि हे मक्सर आसे प्रश्ना आमी कशें हंडल कराई चे तो माई स अचे प्रिपेर कराई चे हमी एक्चुल ते वाज में मेंस ला जाल ते बाते डिस्केशन करूए ता पड़ राधर है ये अच्चा वरून अच तुम्हाला लिया है चे वेगण काई ते चे लीण आपेक्षित नाहीं है ठीक है राइट लिंकेजेस बगाई चे जाले तो मून मिशन अल्रेडी यूपेसी ने 2017 ला तुम्हाला चांदरयान और मार्स और मिटर मिशन बदल विचार ला होता अडि मग ये थर्ड मून मिशन यहां ये उपेसी ने विचार ला तो एकच में यहां वर्चुल लांच कंट्रोल मुए याची लेवल मॉडरेट जाते है अदर्वाइज माक्चा विड़े पेक्षा मजे तो सेलुलोस सा क्वेशन होता कि महां तो टेलिस्कोप सा क्वेशन होता ताचे नंतर S-400 सा एक वर्ची प्रशन तुमाला होता कि कम्पलीटली अन्नोना सा क्वेशन कही नहीं है याचात हाफ पार्ट त्या प्रशना मदे चांदरयान कि वहां थर्ड मून मिशन मदे तो मि तो हाफ पार्ट लिहुचगत होता हाफ पार्ट मदे डिबड होती पन गेल्या वड़े सासे दोन तीन प्रशन होते कि जाचात कम्पलीट साइंस टेक मदे एक खादे प्रशना मदे ग्लांक होना चे चांसेज वते मनुन याला मॉडरेट थे होतो है कि महां यहां एका क्वेस्चन मूले याला मॉडरेट थे होतो है अधर्वाइस धाट कुड हैव बीन गौन तो दो इजी वाला पार्ट जर आपलेया पेपर बदल पैटन बगितला तर एया वर कंपल्सरी साइंस टेक मदे आमी आवर्शी विचार लेला होता अधर्वाइस ब्रश्चन में बदल आपीखर लेला होता कि जीधर आपण बाइओ फ्यूर अणीं ट्रादिशनल अगर्डीशन अधर्वाला कंपने अभाइन करतो है लोग्खर अधर्वान प्रश्ण यहां प्रश्ण ब्रस्डर थे हाला होता तो यहा कि आमीज है प्रेडिट करतो है और आमीज क्लेम करतो है but you can do it as well जर तुम्हाला थोड़ से गोश्टी महाइती अस्तिल तो you can do the prediction थेचा बद्दल काही discussion नाहिए moving on to next component that is disaster management जसमी मंटलर disaster management से वेटेज कमी जहला है एक 15 मार करी थे कमी 10 तो याप लाला और एकस 10 मार करा है करण UPC लवाटे ता सेल कदा जित कि disaster management वर फार जास्ता फोकस करना सद्द्य जी घरज नाहिए करण सद्द्य डिसकेशन मदे पन खूप नाहिए और जो disaster management याननी विचार ला है तो damn failure वर विचार ला है जो मी शुर्वातिला तुम्हाला सांगितला अत्ता परियंत अर्थक्वेक ताचन अंतर सुनामी ताचन अंतर अर्बन फ्लर्ट्स ताचन अंतर क्लाउड बस्टिंग ये सगले ट्रादिशनल डिसास्टर विचार उन जालेत UPC जे तो हे एक लक्षर ठेवा दिजास्टर मैनेजमेंट मदे UPC नहीं मी ट्विस्ट करनार दर वर्षी तुम्हाला काई तरी नवी डिजास्टर विचारला जाई रिपीटेशन होना चे चांसेस कमियें कि जर रिपीट जाला एकावड बस्टिंग रिपीट होता से तो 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 जरे डिजास्टर रिपीट के ला तो मत्ये रिपीटेशन वह हो शकता मनों डिजास्टर नेमी UPC चेंज करनार हे लक्षर गया इंच हे तुम्हाला डैम फेल् ठीके तो त्यम उने बगा है इतनली है कि analyze the various causes of damn failure okay two examples the causes दाइचेए with example दाइचेए अनि तुम्ही तो सुलुशन पन दाइचेए and मार कर असले तो conclusion ला solution लेण हा एक्स्पार्ट होता example महदे सर हमी कॉंटे example दियू Indian example दियू क्या बाहर चे example दियू that completely depends on you तुम्ही खडगवास लेचा उधारण दीले डायम फेलिवर मदे तरी चालू शक्ता, कि वहां तुम्ही कुछले चाइनीज डायम फेलिवर जा एक्जाम्पल दीले तरी चालू शक्ता, ओके, तुम्ही काया है कंसेप्ट दीले चालू शक्ता, कि वहां तुम्ही काया है, तुम्हाला डेफिनेटली डायम फेलिवर से रीजन शांगन का एक खूब कठी नाही है, यू कैन प्रिपेर दोस रीजन्स, ओके, हाँ, एक्जाम्पल थोड़े टब जाओ शक्ता, ते एक्जाम्पल देना, कारण एक्स्प्लिसिटली तानी मेंशन के लेकि, यू हब तो गिप थे एक्जाम्पल्स, तो एक्जाम्पल्स देना टब जाओ शक्ता, पन रीजन्स ओफ फेलिवर आणी सोल्यूशन्स, हे अपन जनरल लिहू शक्तो, डान फेलिवर से, जे काई फ्लाश फ्लाश फ्लाइग साटीजे रीजन्स है, कि मार्थमेग साटीजे रीजन्स है, हे थोड़े से कंबाइन करू, यू कुड़े रिटनेट, मनुद में ही थे, जरी पीवाई क्यू नसला, तर 20 मार्स होतार ना दिशता है ते अन्वार्मेंट चे, सो वेटेज वाड़ला एन्वार्मेंट सा, आडे रीजन इस प्वाइट अब्येस, बन क्वेश्चन्स जा है, रिपिटेटिव क्वेश्चन्स चा प्रमाण कमी जालेला दिशता है, वेगला प्रकार चा पोल्यूशन बायो रिमेडियेशन बक्त होते वा, तो तेचा मुन याननी ओईल प्लूशन वर विचार लें, बेसिक वाट इस ओईल प्लूशन आडि ताचा मरीन इको सिस्टिम वर होना रा इंपक्त, सो दिश वाइट वाइट वेरी एजी टर्म, आडि पर्टिकुलर नी मातरतु माला इथे हे ट्विस्ट है कि इंडियान केस विचार लिये, एक्जाम्पल्स फ्रम इंडिया विचार लिये, तो एक्जाम्पल्स फ्रम इंडिया देता आले पाईजे, इंडियान केस मदे जे कई ओईल स्पिलिंग होई शक्त कि मां होना चे प्रबेबल चांसे साहे, तो तेच यहां लिंके जैस तर सोपे आहे त्या क्वश्चन मने देन 15 मार्कर से तर दोन बगित ले तर आता हाज वाहे मैं जे गेला तीन वर्ष बसना मैं जे वाइग वुटेंबर्ग प्रोटोकॉल असेल तो क्योटो प्रोटोकॉल असेल ती स्टॉक्हों कॉन्फरंस असेल हे जे प त्यात्स धर्थीवर यू पीएशीन यहां वर्ष थी तुम्हाला नाश्नल बेट लेट्लेशन प्रोग्राम विचार लेला देस्तो ज़िक dot वविप्रोग्राम इस ओफTH 1956 नवीन प्रोग्राम नाघीय है जुना प्रोग्राम है तछ मु Gmail यहां conservation program माधे काय विचार लेला है तुम्हाले विचार ले कि comment on it आणि comment करता जे सद्या दोन कि मां तीन रामसार मधले रामसार लेस्ट माधले वेटलैंड तुम्हाला usually आपलेला महाइती जसता त पौपिलर रामसार मंधले वेटलैंड में चे बहाराष्टा से बोले चे उले तरं आंदुर मध्य मेशुवर लोणार शरुवर तहें पॉपिलर वेटलाइट साथ अपलेला पन हाप प्रोग्राम महाइट नस तो कारेंट सर तो जूना है अणी स्टाटिक है पन जसमें मंड़ कि जर वेटलाइट कंजर्वेशन प् Because exact provisions आशा खूब वे गया नसता, जर वेटलैंड गंजर्वेशन आए, ता वेटलैंड गंजर्वेशन तुम्ही कसा करना, यह चा स्टेप सांगित लेया, आणि ते अजर नाशनल वेटलैंड गंजर्वेशन प्रोग्राम मनुन टाग के लेया, तरी तो आड्रेस हो शकत हो त स्टेप सांग प्रेशन हे नुना एत्यान कर में, पॉप टसस थर भीएशन प्रोग्राम हमें परिचयर्वेशन आईजर्वेशन च्वालोग्र्वेशन दकालों के लेया, तो यह चालों मोपस समिलकी जर्म के लिए पलेया, आणि तो भीचियर्वेशन वेटलिए, अनि आ सिय्ट सीटिवल राईज हाद पर प्रावेबल कि वहां दिसकेशन मतला भागे कि सीटिवल होता है कि आयलापड़ इंप। कुम्हें करेंडा एज़ा है वोटी फेस्ट सीपांडने और प्रभी सपने फेस्टेशन नाइए मोणों हाँ हाँ हेंडिल करने सटे हाँ कंपोनन्न सुद्धा एजी होता अनि इंपाक्ट अधा इंपाक्ट उन इंडिया मंजे तुम्हें थोड़स मुल्टी फेसेड इंपा थ्रेट क्रियेट हुँ शक्त हुए, नाशनल सिकुरिटी ला पन थ्रेट क्रियेट हुँ शक्त हुए, इत परियां ता मल्टी फेसेड इंपक्ट तुम्ही लीना अपिक्षित होता है यह प्रशना, तो चांग लागे लासता क्वश्चे, ओके, स्वागें, IPCC, पॉपिलर व अईट, इत वाज अपिलीट स्टाटिक थिंग, असमि महने, परत जसा की गुटेनबर्ग प्रोटोकाल अला हुथ एणी फोटोकेमिकल स्मॉक पोड़ाला महिती जना हुथ तो तयच्छा सारक तो इथे काई आलेल ना है यह सर्प्राइज है, मनु नीथे, ओवराल जे इम काटेगेरी, ठीक है, then coming back to the last component of the discussion, that is internal security जसमी मनल, वेटे जे constant हेवल है, 50 marks, 2 10 mark 2 15 mark, पड having said this, की मी usually sessions मद या समन अधा स्लो, की internal security is a low hanging fruit, okay अता हे low hanging fruit बदल मात्र है या या, question mark अपले या वा लागे, कारण, ज़र इन security जे questions भगित ले repetition आए, PYQs पड़ मी तुम्हाला दाखो तो PYQs आए, पड़ मा security जा questions मद है, थोड़ सा content generation ला problem यहूँ शकतो आसे प्रकार चाहिते questions अपले ला दिसता है, खास करूं, question number हाँ 10 जो आए तो, मैंजे पहिला जो question आए, terrorism, majors मैंजे, soft majors, hurt and mind in terrorism affected area Jammu Kashmir and in need of an example तर, Aseem Foundation वगर है, तुम्ही ज़र नावा आकला से तते, तुम्हाला ज़र लीता, माईती असेल तर लीता हीला, अधर्वाइस है दिफिकल्ट जाहील पणि आचावर एक PYQ यह उन गेला होता if I tell you the PYQ बगा हाई थे PYQ आहे, 2021 यूपे से ने वीचार ला होता कि बैनित जमाते इसला में इन Jammu Kashmir brought into focus of role of over grounded workers in assisting terrorist organization मैं जे specifically focus Jammu Kashmir ला होता हो तो Jammu Kashmir आणी terror activities हाँ topic तुम्ही करना अपिक्षित होता हो internal security मदे आणी मा त्याचा तला handle करने साथी काय काय मेजर्स गेत ले जाता है आणी त्या मेजर्स मदे hard major काई है आणी soft major काई है winning the heart and minds ते जे ते soft majors मदे जाता है तो हे अपले notes मदे दिलेल होता है हे करना अपिक्षित होता है जर दो नजार एकोणिस साहा प्रशन आहे तर अनुद मीजा समय लगी हाँ question अपना address करू शकत असतो जर आप लेला examples जरी महाईती नसले तरी सुद्धा आणी महाईती असले असते तर ते add-on जाला असता है पर हाँ जो next question है question number 10 कि use of unmanned aerial vehicle by enemies in border area यह current मदे discussion आहे unmanned aerial vehicle में जे तुमसे drones वापर ले जाता है तो के यह वहाँ ता conferences पन होता है कि कुटले border areas मदे आसे threat होता है तो ते answer थोड़ सजनेरलाइज होई जनेरलाइज जाले मोग मझे UAV कशाप रकारे threat है border areas मदे हे सांगता है जर example नसती तो ते answer थोड़ जनेरलाइज होई आणी ताचा मोग मार्क्स हे कमी होग शकता दी थे एक ते दोन मार्क्स कमी मोग शकता है लेस होग शकता है यह एक इते लक्षाद गेत लपाई जे बनुन हाँ question थोड़ा twisted होता और जर तो दोनाजार 17 चा केला नसेल तो यहाँ first question बदल पन candidates ला थोड़ से doubt गेला आसता तचर अंतर पूर्चा जया है अता पूर्चा हाँ एक उनिस 19 जो है तो थोड़ा easy category जाइल कि internal security challenges का है तो हाँ half part हाँ easy जातो है आमी ट्राडिशनली प्रिपरेशन केले लहासता कि internal security चे challenges का है का है पंड जो second part है कि role of intelligence agency intelligence agency आमाला महीती रोआ है IBA है CBI है तो है जे internal agency चे आमी intelligence agency चे लिहू शकतो रोल पन specific role मदे जर आड़चन याता सेल सांगता ना तो ती specificity नसले मोणे generalize जाइल आने generalize गेला तो परत इथे हैंपर हो शकता ठीके तेचा मोणे हाँ half discuss हो शकतो पन हाँ याँ half मदे candidates हैंपर ज last question कि terror funding in India आता हाँ पंड रिपिट आहे इथे question पन इथे specifically तुम्हाला twist काया दिश्तो है कि त्या organization कि मां त्या conference बद्दल दिले no money for terror ही जी conference 2022 चा याचा संदर बद्यावा लागे याचा रूल terror funding साथी काये यहाँ terror funding कमी करना साथी ही conference कशा प्रकारे मादद करेलती थे काये discussion जाले काये recommendations जाले है यह सगर discussion देना अपेक्शित होत है टेरर फंडिंग विशे UPSC ने अल्रेडी परशन वीचार लाये तुमाला 2017 ला परत कि टेरर फंडिंग इन इंडिया बगा तैज इथे वीचार ले कि score of terrorism is a grave challenge to national security ठीके what solution do you suggest to curb the growing menace यह ते लक्षात मैंजे what are the major sources of terrorist funding बगा इथे टेरर फंडिंग बदल सब्सक्राइब डिसकेशन आए मैंजे UPSC ने एक टेरर फंडिंग वर अल्डेडी तुमाला वीचार ले कीवर्ड गर्जे चेर बर गा इथे तुमाला ही terrorism तैचा नंतर solutions हांग आए चेर तो तैचा मुए एक keywords PYQ मदले जर तुम्ही identify करना नाहीं मी हे सतत सांग अतस तो ते गर्जे चाज आए ते करून तैचा वर चा नोट्स किमा तुम्चा नोट्स तशा प्रकारे रिमोल्ड जाले पाईचे तसदर होत नसेल तम्हा प्रॉब्लम है एनिवेस कमिंग बाक तो पॉइंट कि टेरर फंडिंग वर एक दा यूपेसी ने अल्ड़ी वीचार ले यहां कॉन्फरेंस सार वोल दर तुम्हाला माहित नसेल तरी हां अड्रेस वाला आसता अपन तरी सुद्धा मी यहां ओवरॉल क्वेशन चे काटेगेरी बगता आण 2020, 2020, 2020 यहां माक चे तीन-चार वर्षा चे इंटनल स्क्रीटी चे क्वेसेंज बगता यहां इंटर्नल स्क्रीटी चा सेक्शन ला जा जागेरी टाकाई चा प्रेत नर अकरतो है ठीक है I put this internal security वाला section into moderate to tough category मनुन now for 2023 the internal security component is no longer the low hanging fruit जर तुमाला महिती असतील कारण repetition होना चे पन चांसे से दबगा या question मने मन्जे question number what we can say 9 is also regarding terrorism ठीक है तेचन अंतर question number 20 is also regarding terrorism मन्जे एकाच internal security चा threat बदल दोन question है मनुन repetition हुई और repetition जाला तमगा अगेन marks कमी होता इथे question number 19 मदे पन internal security challenges वीचार लेले और इथे border areas वीचार लेले तो border areas चालेंज तुमी इतला 19 question मदे लीणा रचे तेच मोने पर पुना थोड़ repetition हो शक्ता और score कमी हो शक्तो है मनुन moderate to tough असमी इथे लीला या section ला तो these are the 20 questions और 20 sections या अपले पूर्ण discussion मदले 20 प्रश्ण आणि हे जे आहे तह याचा मी तुमाला इथे listing पन दियुन दिली है keywords की माँ themes सगया list करूं दिली लेला है 20 questions चा या themes तुमी discuss करू शक्ता की माँ हे बगू शक्ता थी PPT मी तुमाला तुम चाही शेयर करेल and now coming to the काय thank you मनना चा आगोधर overall जेचा साथी तुमी थमले होते जागोश्टी साथी की overall prediction काया है cut off मनने बेक्षा marks सा prediction काया सु शक्ता see since GS3 component is a very unpredictable component कि माँ जो आपन पॉपिलर शब्दों आपर तो की scale-down GS3 मोठे प्रमाणावर होतो है गेला 2-3 वर्षाद यहाँ वर्षी साजर question paper मी बगितला जसा मी शुरुवाती लाद सांगितला की थोड़ा lengthy question paper आ है plus जे component आपलेला low hanging वाटता है ते component आता थोड़ से moderate to tough level लगेले है plus GS3 मदे जे probable component होते है food, security, inclusive growth वगरे असले component आता दिशत नाई है जुने component resurface होता ना दिशता है यहाँ 3-4 कारणान मोले मलास वाटत आता GS3 थोड़ासा सोपा विशय नाई है तो थोड़ासा higher level लगेलेला है question wise पन थोड़ा higher level लगेला है आणि जे वा higher level ला question जातो ते वा far innovation discussion होत ना ही तुम्ही paper complete केला है का हे discussion जासता होता आणि paper complete केला नंतर तुम्ही प्रशन लीलेत का उत्तर कशे लीलेलेत याचावर discussion होता प्रशन सोपा आसला एक लक्षात गया प्रशन जार सोपा आसला तक कोणी जासता innovation दिला है याचावर discussion होनार आणि ते चमुले ते scaled down होना कारेंट सगायन से आंसर सेम दिशनार पन प्रशन थोड़ासा टफ कि मा लेंदी आसला तर तिथे far जासता innovation ला स्कोपना ये लीलेला है का जाचावर focus है तो आणि ती थे मार्श दिले जाता ते चमुले माला आसला तो माजा आंदाज जो आहे की गेला वर्शी जी range होती मंझे right from range was very wide मंझे right from 70 near about 70 to 105 ही रेंज होती जे पास जाले होते कांडिडे गेला वर्शी तो यहां वर्शी ही रेंज थोड़ी सी माला अपर साइडला जाता ना दी सेल असा वाटता है माजा प्राइमरी आंदा जे लेट सी विल सी दाट इन दे अक्चुल मार्श इट अलसो ते आप लेला अपर आप लेट लेट दे स्कोर ही माजा फाइनल कंक्लूजन यह बद्धल चा असना रहें बाकि डीटेल क्वेश्चन वाइज दिमांड स्ट्रक्चर कंटेंट है सगर नंतर्ट चा सेशन ला डिसकस करू थैंक यू बेरी मच बाई बाई टेक केर दूसरे जीएश चे सेशन बागाला वी सुरू न का ओके बाई